विद्यार्धी मित्रो प्रणाम आजे सामाजिक विग्ण्यान नो विशय अने मा आपड़े ख्यालाच्चे पेलो पाट अर्धो पुरु कर दिदो जेनु नामतु भारत मा एरोप्यन प्रजानु आगबन। विद्यार्धी मित्रो आपड़े आगणी विडियो मा छेल्ले जोईतु पोर्टु गीजो नी सत्तानो अंध केवी रिते आवें। आपड़ा देश मा कितली ये उरोप्यन प्रजावी ती एमानी पेलली प्रजावाती पोर्टु गीजो बंगार तरफ जवानो प्रहत्न करेतो परंतु शाहा जाये सु करेतो आमनी कितली भी ओठियो अती बद्धी तोड़ी एमना वहाणोंने सडगावी छेल्ले दिव, दबण, आने गो आपुर्त। हवे आपड़े जे बीजी एरोप्यन प्रजावी छे जोवानू छे तेनू नाम छे डच प्रजा। विद्यार्दी मित्रो खुब अगत्ते नू मुद्धो छे, खुब ध्यानमा राग जो डच प्रजा, डच लोको, कया देश ना वत रुटि नी आता, जैने हाल नू नेधरलेंड देश ना नामति ऊड़क्वामा आवे छे। विद्यार्दी मित्रो आलोको सोडमी सदीना अंत भागमा भारत मा आवे। सधी एटली विद्यार्थी मित्रों 100 वरस्नों समय घाल, सोव वरस एटले सधी के मा विद्ध्यार्थी मित्रों आलोको जारे वेपार करवा माटे आव्या त्यारे आमने पेली कोठी स्तापीती पुली कट मा और विची कोठी स्तापीती मद्रास मा मद्रास इतले विद्यार्थी मित्रो हाल नुँ चेन नहीं के मायचे जे तमिन लाडु राजिये मा तमने जोवा मढ़े चे आपड़ा बारतना चेक धक्षीन मा चेक छेडा उपर आवेलो राजिये चे विद्यार्थी मित्रो आ वेडियो नो बिजो प्रस्ण पहलो प्रस्ण कईयो बनेवों? डच लोको कया देशना वतनी आता होलेंड कौण सवाड शब्दप्वान लखवानों विद्यार्थि मित्रों आई वीडियो नुँ बिजो प्रस्ण के डच लोकोए सव प्रथम पोतानी कोथी क्या और क्यारे श्तापी तो डच लोको ए सव प्रथम पोतानी कोठी आगरा मा इस्वीशन सोर्षोने 63 मा स्तापी ख्यालावसे विद्यार्थी मित्रों विद्यार्थी मित्रों खास द्यान राग जो के आट डच लोको भारत मा आव्या खरा पन जेवो एलोको व्यापार करवानी सर्वात करी ने तो एनी जान कोने थाई अंग्रेजो ने केम ताके डच लोको नी पाचड पाचड कई प्रजा आवानी आती अंग्रेजो जिवा अंग्रेजो भारत मा आविया तो अंग्रेजो जेटला ताकत वर छेन एटला डच लोको हता नई एटले आ बन्ने वच्चे डच लोको और अंग्रेजो बन्ने वच्चे लड़ाई थाई जिमाहारी गया को और डच लुको इतले ना छुटके तेमने भारत छोड़ी ने जवुपू तो विद्यार्दी मित्रो डच लुको मा बे प्रश्णों अगत्यना बन्या एक तो ते कया देशना वतनी आता अने तेमने सव प्रत्रम पोतानी कोठी क्या अने 11 स्तापी आगरा मा स्तापी ती आगरा उत्तर प्रदेश माँ छे जिज ग्या उपर आजे आपणी साथ अजाईबी ओ माथी एक अजाईबी इतले के ताज महिल जोवा मडे छे विद्यारदीमित्रों त्यार पछीनों बीजो प्रश्णे आवे छे भारत नी अंगरेजों उपर नजरं विद्यारती मित्रों खास द्यान में राघ जो भारत नी अंग्रे जो उपन नजार इतले के अंग्रे जो भारत मां क्यारे आवे ha और आंँ एम नी नजर कई रीते जुवा है तो जो विद्यारती मित्रों श्वीसंड-500 मां इंग्लेंड नी राणी इलिजाबेध ना समय मा ब्रिटीच इस्ट इंडिया कम्पनी स्तापना थैं, विद्यार्थी मित्रों आमा बहुच ध्यान राग जो, बहुच अग्यत्य नो पॉइंट छे, घणा बदा विद्यार्थी मित्रों भूल करें छे, इस्ट इंडिया इंग्लेंड ना वेपारी ओय करी थी हाँ अगर यो प्रस्ण पुछा है कि कोना समय मा इस्ट इंडिया कंप्री नी स्थापना थाई तो तमें लखी सको छो राणी इलीजा बेथ आ वीडियो ना आपड़ो तीजो प्रस्ण आगर नो प्रस्ण आरी ते बने चे कि इस्ट इंडिया कंप्री नी स्थापना क्यारे अनि कोना समय मा थाई तो कोना समय मा राणी इलीजा बेथ ना समय मा क्यारे थाई तो इस्वी सन सोर्शो मा विद्याती मित्रो आ राणी इलिजाबेद कोण हती एना अपड़े फोटो द्वारा समझी जो विद्याती मित्रो आ छे राणी इलिजाबेद जारे तेनी नानी उम्मर हती त्यारे आरी ते देखाती ती जारे ते राणी बनी त्यारे आरी ते देखाती ती अने अंदाजित अत्यार एक पंचानो थी अठाणो वरस्नी वर्मा ते आधिति ये डेखाये चे विद्यादी मित्रों येक मुगूट छे तमेहे जू शकोचों अहुं तमने आद मुगूट ने बहुत सारी दे बताओ आ मुगूर तम्हें द्यानती जूजो विद्यादीमित्रों ये इंदर एक अगत्य नो मुद्धो राहेलों चैंच जो आनी अंदर आ अखिकत मा आवे चे विध्याती मित्रों दोरण दसमा पन तमने पन बतावी देए जो आनी अंदर ये फोटो मड़ी आ तो जो आम विध्याती मित्रों आ फोटो खास अगत्तेनों चे समझों आ जे मुगूट छाना आ मुगूट राणी विक्टोरिया राणी इलीजाबेद आ येमनी पेडियो छे ए लोका मुगूट पेरेचे हाल तो मिजियम मा छे इंगलेंड ना पन जे वखत आपण देज गुलाम हातो ने वखत आ मुगूट पेरातो तो आ मुगूट ने ये मद् आ मुगूट नाम छे कोही नूर विद्याति मित्रो आ कोही नूर हीरो अंग्रेजो आपणी पासे थी लही गाया आम तो घणी वदी स्टोरी छे के वखते पंजाब नो जे राजा हतो रंजित सी एमने आ अंग्रेजो ने बेट मा आप प्रेजो पणे हीरो खुब किम्ती ह अपणा भारत ना बे हीरा प्रख्या चे एमानो आ एक कोही नूर अन विजू नाम चे ग्रेट मुगल खाली आतो विद्याति मित्रो महीति माटे हतो पना मा खास देनाक जो इस्वीशन सोर्सो मा राणी इलीजाबेत ना समय मा इस्ट इंडिया कम्पनी नी स्तापना थाई आ कम्पनीनी स्तापना थाई आ कम्पनी सू छे अकिकतमा कम्पनी कहें बनी कम्पनी बनानो शें अकिकतमा कम्पनी बनानों कारण हथु तो लखिलू ऊचरिनि मित्रों आह . करी धन्वान थवा माटेया बन्यू तो जेवी कंप्री नी स्तापना थाई तो सव प्रथम एमनू वहाण इस्विशन शोडशो ने आठमा सूरत ना बंदरे पहुंचिए विध्याती मेत्रो आभी प्रस्ण छे जे तमारे चौपड़ा मा लखवाणू छे के अंग्रेजोनू पहलू वहाण क्यारे अने काया बंदरे पहुंचिए शोडशो ने आठमा सूरत बंदरे बंदर इटले टापू प्रश्ट बंचे के लिए नाम होतु विल्यम होकिंज लगे तमारी भी फक्तों होकिंज लगवानों पड़ा एक प्रश्ट बंचे के हिंदूस्तान नी धर्ती पर पग मुकनार प्रथम अंग्रेज कोन होतो तो हिंदूस्तान नी धर्ती पर पग मुकनार प्रथम अंग्रेज होतो होकिंज जेवो होकिंज आवेओ तेने जाहागीर पासे गयो जाहागीर पासे थी व्यपार करवानी परवांगी मांगी पन जाहागीर बहुत चाला कातो जाहागीर ने खबर पड़ी गई के अंग्रेज जोने व्यपार करवा देई शुरू तो धीरे धीरे तेलो को सत्ता जमावी बेच से आज ये हौकिंस आवेओ खरा वेपार माटे नी परवांगी मांगी खरा पन जाहागीर ये तेने परवांगी आपी नहीं अं त्यार पछी अंग्रेज जोने खबर पड़ी लें अंग्रेज जो ए एक एवाद चालाक व्यक्ती ने जाहागीर पासे मोख लिए हो कि जैने सरड़ता पूरवांगी मेरू लिदी जैनों नाम हतो सर टॉम्स रो आ सर टॉम्स रो जाहरे जाहगीर पासे गए हो तो जाहगीरे तेमने सुरत माँ वेपार करवा माटे नी कोठी स्तापवानी परमीशन ये लेके परवांगी आपी कोठी इतले सु के जहां एमना वेपार नी बदी वस्तु हो जाती ते लोग को वेपार करी सके त्यार पछी जागीर पासे थी सत्ता चिनवाई गई और ये जाहबदारी कोनी पासे आई सहाजा पासे और सहाजा जीवो आवियो इतले एने अंग्रे जोने बंगाडा माँ व समय गाडा मां सवथी मुट्टाव मुट्टू क्षेत्र रख्ये वाद दो अने आयेज बंगाड के जहां सहाजा पासे थी परमीशन कोन लेवा मांगती तू पोर्टू गीजो पन पोर्टू गीजो ने परमीशन मड़ी नहीं अने एमनी कोठी ओ सडगावी नाख्या माव सवथी मुट्टा मुट्टी भूल क्यावा है कि जह अंग्रेजो ने बंगाड मां व्यापार करवा माटे नी छूडचा डापी अने आप पची अंग्रेजो नो व्यापार नू प्रमाण धीरे धीरे वत्तू गयो विद्यार्दी मित्रों आप पॉइंट ने अंदर आपना क्यारे आने कोणा समय गडा माँ थाई बीजो प्रश्ना। कम्पणी नो एटले कि अंग्रेजो नो पैलुआ आहाण क्या आने क्यारे पहुँचिव। य दियं प्रश्न भारत नी धर्ते यहँ बंधू ध्रति पर पग मुपनार परतम अंग्रेज कौन अतो अ प्यार पछी अंग्रेजों तो भारत मा रहा जी पहला अंग्रेजोनी पाचड पाचड फ्रेंच लोको आवी अ? कए लोको? फ्रेंच अन्य जेवा फ्रेंच लोकावे आवे है एटले फ्रेंच लोको ए फ्रेंच- इश्ळ इंडिया कमप्णी नी स्तापना करी हिस विशन सोड़सोंने चोंशटमा विध्यारती मित्रो आ वीडियो इन्दय नोऊड पछीनो प्रस्norm फ्रेंच इस्ट इंडिया कंप्णी नी स्तापना कोणे अन्य क्यारे करी तो 1764 मां फ्रेंच इस्ट इंडिया कंप्णी स्तापना थाई कोणे करी यहनों उल्ले खंदर करवामा आवियो नथी आलो कोई पण अंग्रेजोनी जेम सुरत मा कोठी स्तापी त्या थी ते पहुंचे गया पूडु चेरी जेना हाल आपड़े पॉंडी चेरी कईये चे फ्रेंच कम्पनी नो वडो दुपले हतो वडो एटले अखी कम्पनी जे चलावतु तुने जेनू संचान करतु तू एनू नाम चे दुपले आब एक प्रस्ण चे फ्रेंच इस्ट इंडिया कम्पनी नो वडो कोण हतो तो दुपले दुपले जारे कम्पनी नो वडो बन एटले इनू मुख्य धेसु आतो क्या अखा भारत मा ये व्यापार करे पन विद्यादी मित्रों आपड़ानी आगर सु बणया अंग्रे जो ओल्रेडी एमनी कोठी यो स्तापी बेटा था पाचाना पाचान फ्रेंचो आव्या अंग्रे जो ओल्रे पन सुरत मा कोठी स्तापी फ्रेंच लोको ओल्रे पन सुरत मा कोठी स्तापी इतला माटे अहें सब्द लख्यों छे कि उरोपिन प्रजामा अंग्रे जो औने फ्रेंचो बे बढ़वान कम्पनियों एक बीजानी ह पिफाइ कर तीडि मतलब अंग्रेज ना ना मुटा जगणी वक्षत तो o ملडाई पन थां चोकी परन्तु फरि त्यक्यवड्यादि म Ludra decis देलां अंग्रेज चीलोकों साथ तो पुडू चेरी माहे चंद्रनगर फगेरे मथव कोई लेके थाना जेव मथव को आविया विद्यादी मित्रों आभी एक प्रश्न छे के अंग्रे जोनी लड़ाई बाध फ्रेंच लोको निस्पड थता तेमना पासे काया काया प्रदेशो रहा तो काया काया पुडू चेरी माहे चंद्रनगर फगेरे जिवा मथव को रहा विद्यादी मित्रों नौमा दुड़मा वधारे आमा मथोको आपेला चे पन आपने आठमानी चोप्णी मा जापेलू ए प्रमाणे तमारे या लखवान तो विद्यादी मित्रों आ वेडियो मा जेटला भी प्रस्णों बन्या ए प्रस्णों तमारे लखवाना चे आमे आनि अंदर तमारे फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी मा थी तुंका प्रस्ण भी लखवाना चे औन आखा फ्रेंच लोकोनी तुंकरोत पन तमारे लखवान छे अनों विद्द्याथी मित्रों जे रीते में तमने लगवानी पद्धतीनों वीडियो मोखले ओछे ए वीडियो पहला जोजो अने ए रीते मेरे बानी करी लखवानों प्रेयत्ना कर चूँँँँँँँ तो विद्यार्ती मित्रो आ वीडियो ने अंदर आपड़ी सम्झूती अटला पूर्तीच हती आ विद्यार्ती लगतो कोई भी प्रकार नो प्रश्ण होए तो तम्हें मनें पुछी सकोच आबार प्रणाम